जब किड्नी की बात करते हैं तो सबसे जरूरी ये होता है कि हम किड्नी को स्वस्त कैसे रखे क्योंकि किड्नी को स्वस्त रखने के लिए सबसे जरूरी है कि आप अपने आहार में क्या ले रहे हैं कितनी मात्रा में ले रहे हैं या पिर कहीं आप ऐसा कोई आहार तो नहीं ल बढ़ा रहा हो शहीर में अधिक मात्रा में टॉक्सिंज यानि की जरीले पदार्थों का बढ़ना किड्नी में खराबी कर सकता है। खास्टर्चा खजूर खाने में बहुत ही मीठा और बहुत ही स्वादिश्ट होता है। कुछ लोग इसको दूद में डालकर इसका सेवन करते हैं, कुछ लोग इसका हलवा भी बना लेती हैं और कुछ लोग इसका प्रयोग ड्राइफ्रूट के रूप में करते हैं। इसके सेवन से आपको शरीर में ताकत मिलती है और आपके शरीर को रोगों से लड़ने की शक्ती भी मिलती है। आपको बता दें कि किड्नी की मरीज खजूर का सेवन नहीं कर सकते क्यूंकि खजूर में पाय जाने वाले पौशिक तत्व, डामेज किड्नी को और ज्यादा नुकसान पहुँचा सकते हैं। इसलिए किड्नी के पेशिंट इसका प्रयोग ना करें। खजूर का सेवन वजन बढ़ा सकता है और किड्नी के मरीजों का वजन बढ़ना हानी का रख हो सकता है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि किड्नी खराबी का एक संकेत वजन बढ़ना भी होता है। किड्नी में खराबी का एक खास कारण डियाबिटीस की समस्या होती है और खजूर में प्राकरतिक रूप से मीठा पाया जाता है जो बलड में शुगर के स्थर को बढ़ा सकता है। खजूर में पोटाश्यम की मात्रा लगबग 6.96 mg होती है जो किड्नी को नुकसान पहुचाने के लिए काफी होती है। तो यह है कुछ ऐसे कारण जिन से साफ पता चलता है कि किड्नी के मरीजों को खजूर का सेवन कितना नुकसान डायक हो सकता है। ऐसा बिलकुल नहीं है कि खजूर के कोई फादे नहीं है। जिनकी किड्नी ठीक है उनके लिए खजूर का सेवन काफी लाबदायक होता है। खजूर में पाय जाने वाला अंटियोक्सिडेंट आपकी आर्ट्रीज को साफ रखता है, जिससे उनमें खराब कलेस्ट्रोल जमा नहीं होता, इससे आपको हार्ट अटैक और हार्ट ब्लॉक जैसी परिशानी नहीं होती। दूसरा है तनाव को कम करें, खजूर का सेवन आपकी कलेस्ट्रोल लेवल को सही रखता है, जिसके कारण सही मात्रा में ब्लॉड आपके दिल और दिमाग तक पहुंचता है, जिससे आपको तनाव जैसी सितिन नहीं होती और आप दिमागी रूप से अक्टिव रहते हैं। आपका ब्लड सेकिलेशन सही होने से आपका ब्लड प्रेशर भी नियंत्रित रहता है, जिससे आपको हाथ से जुड़ी समस्या नहीं होती। इसके साथ खजूर का सेवन आपको कैंसर जैसी गंभीर बिमारी से बचाता है, अंटियोक्टिन से बरपूर खजूर आपके शरीर में कैंसर सेल्स को बढ़ने नहीं देता, जिससे आप इस गंभीर बिमारी से दूर रहते हैं। साथ ही खजूर का सेवन आपके इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाता है जिससे आपके शरीर को रोक से लड़ने की शक्ती मिलती है खजूर में सलफर होता है जो बहुत कम खाने वाली चीजों में पाय जाता है अगर अपने अमित मात्रा में खजूर का सेवन करते हैं तो इसमें पाय जाने वाला सलफर आपके शरीर को किसी भी आलर्जी और रियाक्शन से दूर रखता है अगर आप खजूर का सेवन करते हैं तो यह आपकी हड्यों को मजबूत रखता है इसमें पाय जाने वाला फाइबर आपके digestive system को ठीक रखता है इससे आप जो भी आहर का सेवन करते हैं वो आसानी से digest हो जाता है तो यह हैं खजूर खाने के फायदे जिससे आप अपनी किड्नी को स्वस्थ रख सकते हैं लेकिन जिने किड्नी में कोई भी समस्या है उन्हें इसका सेवन नहीं करना चाहिए आई अब बात करते हैं खजूर के नुकसान के बारे में इसका अदिक सेवन आपके वजन को बढ़ा सकता है इसके लिए जरूरी है कि आप इसका सेवन सिमित मात्रा में करें खजूर का अदिक सेवन आपकी मासपेशियों को कमजोर बना देता है जिससे शरीर में कई परेशानिया हो सकती है छोटे बच्चों को खजूर बिलकुल नहीं खाना चाहिए क्योंकि इसके सेवन से उनकी आतों में परेशानी हो सकती है तो ये हैं खजूर के कुछ फायदे और उसके नुकसान इसलिए आपको इस बात का ध्यान रखना होगा कि आपको इसका सेवन सीमित मात्रा में ही करना है या आपकी किड्नी को तो स्वस्त रखेगा ही साथ या अपके शरीर में होने वाली अन्य समस्याओं को दूर करने में मदद करेगा आप किड्नी को स्वस्त रखने के लिए अपने जीवन में योग और आरवेद को जगा दे इससे आपका शरीर स्वस्त रहता है अगर आपको या आपके किसी भी अपने को किड्नी में कोई भी समस्या है तो कर्मा अरवेदा से आप संपर्क कर सकते हैं कर्मा अरवेदा उप्चार केंद्र में आपको किड्नी से जुड़ी सभी प्रकार के समस्यों का समधान मिलता है और ये उप्चार पूरी तरह प्राकरतिक है जिसका कोई साज एफेक्ट नहीं होता कर्मा अरवेदा उप्चार किंद्र में आपको सफल इलाज के साथ साथ बहतर आहार की जानकारी भी दी जाती है कर्मा अरवेदा में आप जालसेज और किंद्र ट्रांस्प्लांट जैसी समस्या से दूर रहते हैं और पूरी तरह प्राकरतिके लाज प्राक्त करते हैं अगर आपको मारे वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेर करना ना भूलें साथ ही अपने विचार और सुजाव भी आप हमें कमेंट के माध्यम से दे सकते हैं अगर आप किड्नी की किसी पर समस्या से परिशान हैं तो आप हमें वाट्साप के माध्यम से भी संपर कर सकते हैं हमारा नंबर आपकी स्क्रीन पर मौजूद है हम जल्द हाजिर होंगे एक और वीडियो के साथ फिलाल के लिए इतना ही धन्यवाद अधिक जानकारी के लिए आप हमारी विबसाइट www.karmaayurveda.com पर लॉग आन भी कर सकते हैं